हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं क्या है statement. You are told that 1331 is a perfect cube. हमें बताया गया है कि 1331 क्या है, एक परफेक्ट क्यूब है। Can you guess without factorisation? बिना फैक्टराइजेशन के क्या आप गैस कर सकते हैं what is its cube root, कि इसका क्यूब रूट क्या होगा। Similarly guess the cube root of these numbers. और इसी तरीके से हमने क्या करना है, क्यूब रूट को अपना गैस करना है। अब इस तरी-, इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए ना आपको 1 से लेके 10 तक के क्यूब रूट आपको याद होने चाहिए, क्यूब्स पता होने चाहिए। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, बट आपको याद होने ज़रूरी हैं, तभी आप इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली कर पाएंगे। चलिए देखते हैं, मैं लिख देता हूँ एक बार। सबसे फर्स्ट देखते हैं हमारा क्या है, you are told that 1331 is a perfect cube. 1331 क्या है, हमारा एक परफेक्ट क्यूब है। तो हमने बताना है कि विदाउट फैक्टराइजेशन की ये परफेक्ट क्यूब किसका है, मतलब क्यूब रूट इसका फाइंड आउट करना है। बिल्कुल ईजी है, देखिए कैसे करते हैं। हमारे पास नंबर क्या है 1331, इसका करना है हमें क्यूब रूट, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने ये बताया कि आपको 1 से लेकर 10 तक के क्यूब याद होने चाहिए, नहीं याद है तो आपको साइड में लिख लेने हैं, तभी इजीली कर पाएंगे। यहाँ पे चलना है, सबसे पहले देखेंगे हम यूनिट डिजिट क्या है हमारी इस नंबर की। अब यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या है हमारी 1, तो यहाँ पे यूनिट डिजिट 1 है, तो हमने क्या चेक करना है कि जो भी हमारे ये क्यूब्स है ना, इनकी यूनिट डिजिट 1 किसकी आती है। तो यहाँ पे देखेंगे हम यूनिट डिजिट जो 1 आ रही है वो किसकी आ रही है, 1 के क्यूब की आ रही है। तो यहाँ पे हमारा जो क्यूब रूट होगा इसकी लास्ट डिजिट क्या हो जाएगी, 1, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड स्टेप होता है, हमने क्या करना है, जो भी हमारी 3 डिजिट है ना इस नंबर की, पीछे से 3 डिजिट्स को हमने हाइड कर लेना है। अब ये 331 को हाइड कर लिया तो आगे क्या बच गया हमारे पास, 1। अब 1 देखना है यहाँ पे किसके नियर अबाउट है, 1 के क्यूब के इक्वल ही है 1, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा 1, ठीक है। तो 11 का क्यूब जो होगा वो 1331 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो करेंगे हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे, सेकंड पार्ट से और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अभी अब हमने क्या करना है, 4913 का क्यूब रूट निकालना है। यहाँ पे देखो लास्ट डिजिट क्या है हमारी, यूनिट डिजिट 3 है। अब 3 चेक करेंगे, 3 किसके लास्ट में आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, किसका क्यूब है, 7 का। तो यहाँ पे लास्ट डिजिट जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी हमारी 7। उसके बाद क्या करना है, हमने 3 डिजिट्स को हाइड कर लेना है। 9, 1 और 3 को हमने क्या कर लिया, हाइड। तो हमारे पास क्या बचा है यहाँ पे, 4। अब 4 देखना है किसके नियर अबाउट है। देखो 1 का क्यूब किया 1, 2 का क्यूब किया 8, 4 से बड़ा चला गया, तो इन इनके बीच में आ रहा है हमारा 4। तो 4 देखेंगे किसके ज़्यादा क्लोज है, 1 के ज़्यादा क्लोज है या 8 के। तो यहाँ पे कुछ बच्चे सोचेंगे सर ये तो 4 तो बीच में है, बीच में नहीं है। देखो 1 और 4 के बीच में क्या क्या वैल्यू आ रही है, 2 और 3। 4 और 8 के बीच में क्या आ रही है, 5 6 7। यहाँ पे 3 वैल्यू ज़्यादा हैं, यहाँ पे 2 वैल्यूज हैं, तो 4 के ज़्यादा नज़दीक कौन है, 1। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, 1। जो भी नज़दीक वैल्यू हो वही लिख देते हैं। और ज़्यादा क्लियर आपको थर्ड पार्ट में हो जाएगा क्लियर।
थर्ड पार्ट में क्या है, हमने क्यूब रूट जो निकालना है वो निकालना है ट्वेल्व वन सिक्स सेवन का। अब यहाँ पे सबसे फर्स्ट स्टेप क्या है, यूनिट डिजिट चेक करेंगे, क्या है सेवन। अब सेवन देखो किस में आ रहा है हमारा, थ्री के क्यूब में, तो लास्ट डिजिट जो आ गई वो आ गई हमारी थ्री। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, थ्री नंबर्स को हाइड कर लो, वन सिक्स सेवन को हाइड कर लिया हमने, तो हमारे पास क्या बचा, ट्वेल्व। अब ट्वेल्व देखते हैं किसके नियर अबाउट है। ट्वेल्व कहाँ आएगा हमारा, एट और ट्वेंटी सेवन के बीच में आएगा। अब ट्वेल्व के ज़्यादा नज़दीक कौन है हमारा, एट। एट किसका क्यूब है, टू का, तो यहाँ पे क्या आ गया, ट्वेंटी थ्री। I hope अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं थ्री टू सेवन सिक्स एट का क्यूब रूट। अब यहाँ पे देखो क्या करना है, लास्ट डिजिट क्या है हमारी, एट। एट देखो किसके क्यूब रूट में आ रहा है, एट जो आ रहा है टू के क्यूब में, तो यहाँ पे भी हमारी यूनिट जो आ जाएगी डिजिट वो आ जाएगी टू। नेक्स्ट क्या करना है, थ्री डिजिट को हाइड करना है। नेक्स्ट क्या आ गया हमारे पास, थर्टी टू। अब थर्टी टू देखो किसके बीच में आ रहा है, ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी फोर के बीच में आ रहा है थर्टी टू। थर्टी टू के ज़्यादा पास में कौन है हमारा, थ्री, ट्वेंटी सेवन ज़्यादा पास में है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री का क्यूब आ रहा है तो थ्री आ जाएगा, तो थर्टी टू का क्यूब क्या हो जाएगा, ये नंबर। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गई है किस तरीके से हमें क्यूब रूट फाइंड आउट करना है डायरेक्ट विदाउट फैक्टराइजेशन के। चलो और कोई नंबर ले लेते हैं, ये तो हमारे क्वेश्चंस हो गए। अब जैसे हमने हमारे पास सेवन ट्वेंटी नाइन होता है, सेवन ट्वेंटी नाइन का हाँ तो हमें पता है क्यूब रूट क्या होता है। वैसे देखते हैं, चलो ये तो छोटा नंबर है, इसका तो डायरेक्ट आ गया हमारा सेवन ट्वेंटी नाइन का नाइन ही हो जाएगा। थ्री डिजिट हाइड करने बाद को तो कोई डिजिट बची ही नहीं, तो नाइन आ गया हमारा। कोई और बड़ा नंबर लेते हैं हम, ये नंबर है मान लिया one seven five six one six. अभी पिछले क्वेश्चन में भी हमने इसका क्यूब रूट फाइंड आउट किया था, अभी यहाँ से भी करते हैं। देखो लास्ट डिजिट क्या है हमारी, सिक्स। सिक्स किस में आती है हमारी, सिक्स के क्यूब में ही, तो लास्ट डिजिट क्या आ जाएगी यहाँ पे, सिक्स। उसके बाद हमने इससे आगे वाली डिजिट निकालनी है, कैसे निकाल लेंगे, लास्ट थ्री डिजिट को हाइड किया तो क्या बच गया हमारे पास, वन सेवेंटी फाइव। वन सेवेंटी फाइव देखते हैं कहाँ आएगा, वन ट्वेंटी फाइव और टू वन सिक्स के बीच में, तो यहाँ पे क्या आ गया वन सेवेंटी फाइव। ठीक है, अब देखो वन ट्वेंटी फाइव और टू वन सिक्स के लगभग भी ये बीच में लग रहा है हमें, बट यहाँ पे देखेंगे वन ट्वेंटी फाइव और वन सेवेंटी फाइव में यहाँ तो बीच में नंबर आएंगे हमारे फोर्टी नाइन, यहाँ पे नंबर आएंगे फिफ्टी वन, तो इसके नज़दीक ज़्यादा हुआ तो फाइव लेंगे यहाँ पे, तो ये आ गया हमारा फिफ्टी सिक्स। तो फिफ्टी सिक्स का जो क्यूब करेंगे तो क्या आएगा हमारा one seventy five six one six. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस वीडियो को एक बार और दोबारा प्ले करके देखिए और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग ये क्वेश्चन है और कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें, आपको ये टेबल याद होनी चाहिए। कोई भी डाउट आता है तो फिर भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you students for watching this video. Thanks.